असलाम अलेकुम मैं अब्रिवन गुड मॉर्निंग टू आल आफ यू तो जी आप लोग कैसे हैं उमीद है कि अच्छे होंगे और दुआओं में याद कर रहे होंगे मुझे इदर मैं दो तीन दिन से व्लॉग नहीं डाल पाई थी तो आई होप आप लोग मुझे याद कर रहे होंगे और सोच रहे होंगे ये कहां जा रही हूं मैं तो गाइज ये मेरा सड़नली प्लान हुआ था तो मुझे जाना था लखनो और जादा दूर नहीं है मैं पहल कजिन सिस्टर है उनकी तब्यद नहीं सही है तो मुझे उनके पास भी जाना था और जो मेरी सिस्टर है उनकी भी तब्यद नहीं सही है तो मुझे उनके पास भी जाना था तो फिलाल हम लोग कजिन सिस्टर के पास पहले जा रहे थे तो क्योंकि उनकी जादा तब्यद खर चलो ठीक है वाई कि ये सही है कि बस तो मिल गई मुझे वहाँ जाने के लिए तो गाइज फिर यहां से मेरा जो सफर है वो स्टार्ट होता है लकनो जाने तक का झाल मंझे का अे का ई। झाल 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 तो गाइस जैसा की अब हम लखनों के अंदर पहुच चुके थे और हमको बस अपना ही स्टॉप पे जहां पे मुझे उतरना था वहां तक के जाना था तो गाइस मैं वहां पे उतर करके फिर हम लोगों को अपना जो भी था घर तक के जाने के लिए उबर ओला वो सब करना था तो वो चीज़े मैं लोग ने कर ली थी और उसके बाद मैं अपना लगेश लेके फाइनली घर पर पहुच गई थी और ये रहा मेरा लगेश और मैं जस्ट अभी अभी यहां पर पहुची थी जैसा की अभी आप लोग को दिख रहा है कि थैंक गॉड पहुच गई मैं जल्दी से और यहां वाह में मेरे घर से यहां पर जादा डिस्टेंस नहीं और यह देखे यहां पर जो चोटी चोटी फीश है वो बहुत अच्छी लग रही थी मुझे मैंने जब देखा तो काफी अच्छा लगा मुझे और गाइस मुझे यह भी कहना था कि जो भी जितने भी मेरे न्यू सब्सक्राइबर है जिन लोग ने भी मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से जाके सबसे पहले मेरे चैनल सब्सक्राइब करें लाइक करें बेल आइकन आउन करें और अच्छे अच्छे से कमेंट्स करिएगा और जितने लोग मेरे वीडियो देखते हैं प्लीज वो भी मेरे सारी वीडियो लाइक करा करें और अच्छी अच्छी से कमेंट्स करा करे तो गाईज फिर हो गई थी रात और रात में जो डिनर था वो हम लोग खा रहते हैं और मुझे थोड़ा सा गरम करके और काना था तो उसके बाद मैं वाक करने के लिए बहुर नेकल गई थी यहां पर कि डिनर करने के बाद जब थोड़ा सा वाक कर लो ना तो काफी हलका हलका फील होता है और अच्छा रहता है हेल्थ के लिए भी तब तक के गाइस अब मैं अपना व्लॉग एंड करती हूँ आप लोग अपना ख्याल रखेगा दुआओं में याद रखेगा इंशाला नेक्स्ट व्लॉग में मिलूंगी आप लोग से